दोस्तों, हमें ज़िंदगी में तंदूरी चीज़ें तो ढेर सारी खाई हैं, लेकिन क्या कभी आपने tandoori raita भी चख के देखा है? ये एकदम ऑथेंटिक tandoori raita बनाना बेहद ही ज़्यादा आसान है। देखने में जितना आपको इंटरेस्टिंग लग रहा है उतना ही बनाने में आसान और टेस्टी होता है। तो चलिए आइए बनाते हैं tandoori raita. इसके लिए दोस्तों आपने एक कटोरी दही लेना है और उसमें थोड़ा सा पानी डाल लेना है, क्योंकि रायता इतना ज़्यादा थिक नहीं होता है। आप अपनी डिमांड के हिसाब से, अपने स्वाद के हिसाब से इसको पतला मोटा कर सकते हैं। मैंने हल्का सा ही पतला करा है और उसके बाद इसमें ऐड करनी होंगी आपको थोड़ी सी स्पाइसेस, जैसे कि थोड़ी सी लाल मिर्च, साथ ही में आपको डालना होगा इसमें थोड़ा सा नमक। आप अपने स्वाद अनुसार इसको डाल सकते हैं। साथ ही में दोस्तों आप डाल लीजिए इसमें थोड़ी सी काली मिर्च। दोस्तों मैंने ये सारी चीज़ें डाल ली हैं, मैंने इसमें ढेर सारी चीज़ें और भी डाली हैं। और ये तंदूरी क्यों है मैं वीडियो के अंत में आपको बताऊंगा, ऐसी क्या खास चीज़ इसमें डाली है जिसकी वजह से रायता tandoori raita बना है। अब इसमें ऐड करा है दोस्तों आधा कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्ची और साथ ही में मैं इसमें डाल दूंगा थोड़ा हरा धनिया। ये देखिए दोस्तों हरी मिर्ची डाल दी है और थोड़ा सा हरा धनिया। आप अगर ज़्यादा तीखा ना चाहें तो आप हरी मिर्ची इसको इग्नोर कर सकते हैं। मेरे को तीखा पसंद है इसलिए मैं इसमें हरी मिर्ची डाल रहा हूँ। अब इसको अच्छे से एक बार घुमा लीजिए। दोस्तों अब ये तंदूरी कैसे बनेगा उसके लिए मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन आज से पहले आपको बता दूं, अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो ऐसी ढेर सारी वीडियो मैंने यूट्यूब पे भी डाली हैं। इसी फेसबुक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर चेकआउट करना। तो दोस्तों अब इसको तंदूरी बनाने के लिए हमने एक करछी ली, उसको डायरेक्ट गैस की आंच पे रखा। इसमें मैं डालूंगा थोड़ा देसी घी। आप जानते हैं देसी घी गर्मी से पिघल जाएगा। इसके बाद दोस्तों मैं इसमें डालूंगा लगभग छोटे डेढ़ चम्मच जीरे के। जीरे की जो फ्रेगरेंस है देसी घी की डायरेक्ट आंच पे, वो एकदम तंदूरी और बेहद ही ज़बरदस्त ज़बरदस्त खुशबू देगी दोस्तों। तो थोड़ा सा डाल दिया जीरा और इसको पका लेते हैं। अभी ये आग पकड़ लेगा थोड़ी सी कड़छी के ऊपर और साथ ही में डाल दिया है थोड़ी सी हल्दी को। लेकिन आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये जितना आपको लग रहा है कम्प्लेक्स हो सकता है उतना बिल्कुल भी नहीं है। ये बनाना बेहद ही ज़्यादा आसान है। तो ये देखिए दोस्तों, ये सारी चीज़ें एकदम तंदूर की फ्रेगरेंस ले रही हैं क्योंकि ये गैस पे डायरेक्ट आंच पे पकाई जा रही हैं। और अब इसको डायरेक्ट डाल देंगे उसी दही के रायते में और इसको ढक देंगे। ढक के दोस्तों इसको दो चार मिनट छोड़ देंगे ताकि जो तंदूर की खुशबू है, जो धुएं की खुशबू है तंदूर की, वो इसमें समाए। और उसके पाँच मिनट बाद हम इसको हटाएंगे। इसमें से तो दोस्तों ज़ोरदार तंदूरी खुशबू आएगी, आप इसके दीवाने हो जाएंगे। अमूमन ये गाँव साइड की रेसिपीज़ होती है जो शहरों में भी कभी-कभी यूज़ की जाती है, लेकिन अगर आप इसको एक बार चख लेंगे तो ये सबसे फेवरेट रायता आपका हो जाएगा। फर्दर और गार्निश करना चाहें या थोड़ा सा और स्पाइसी करना चाहें तो आप इस पर हल्की सी लाल मिर्च और ऐड कर सकते हैं और साथ ही में हल्का सा और हरा धनिया भी डाल सकते हैं। दोस्तों, इसको बनाना बेहद ही ज़्यादा आसान है। अगर आपको लग रहा है देखने में ये मुश्किल है तो ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप इसे अपने पराठे के साथ, अपने फ्राइड राइस के साथ या किसी भी अन्य चीज़ के साथ एक बार चख के देखें, मैं गारंटी लेता हूँ आपको इसका स्वाद आ जाएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे और फेसबुक पे नए हैं तो फेसबुक पे कर लीजिए पेज को फॉलो, और अगर यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो इसी फेसबुक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे यूट्यूब चैनल का, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। ये चटपटी बढ़िया तंदूर की रेसिपी जैसी ढेर सारी और रेसिपीज़ आपको वहाँ मिलेंगी।